नमस्कार दाशो को सुप्रभाद जैगामरस में आपका स्वागत है इस समय हम लोग मौजूद है जैगां के डाड़ा गाउं इस्तेत अनुवान मंदिर प्रांगन में ठेक हासिमारा जोडा के बगल में यह मंदिर रिष्टित है और यहां पर एक व्यक्ति है जिने यहां कोई पहचानता नहीं है काफी दिनों से करीबन चार पांस दिनों से इन्हें यहां देखा जा रहा है लोग बता रहा है यहां देखा जा रहा है और बीमार बताया जा रहा है हम हम लोग यह द्रिश्य दिखा रहे हैं ताकि इनके परिवार वाले यहां के कोई भी व्यक्ति अगर इनको मदद पहुचाना चाहता है तो जरूर पहुचाए आप देख सकते हैं करीबन करीबन चार-पांस दिनों से इसे तरह से मंदिर के इस छेत्र में यह व्यक्ति यहां पे देखा जा रहा है बीमार है और कहां से आया है किसली यहां पे आया है यह विशे में हम लोग जानकरी लेंगे भया क्या ना में आपका तापोस दस मंगली है कहा घर कहा असम में असम में कहा रंगिया बुटान बॉडर रंगिया तो यहां क्या करने आया है पहले से काम करता है, यहां पे काम करता है, थाँ पे, अच्छा, हाजिरा यह लेबरी काम करता था, अच्छा, कितना दिन से यहाए है, पहले क्या, सिक्किम में था, एक मेना पहले आया, और अभी यहां पे क्या कर रहा है, विमर है, क्या हो गया, पूरा दर्थ कर रहा है कब से भी मार है और यहां वहां कोई है मलिक के वहां ही पे काम करता था क्या काम करता था काम करता था अचा यहां क्या हस्पिटल में भी दिखाया गया बोला क्या पेर में प्रब्लब नहीं चाल रहा है ना अभी क्या घर जाना है घर जाना है क्या पैसा वेशा है खाना होना क्या खाता है कोई-कोई ले आके देता है तो खाता है कहा घर बताया दरेंगा वो तो भूटान में है अचा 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 चलो आसाम में है अचा में यहां प मैंा पहले Making जाइगाम में आके कहीं काम कर रहा था दिन हाजिरा मजदूरी का काम कर रहा था यहीं भूलन टर्निंग कोई कबार का दुकान या गोडाउन में 200 रुपया हाजिरा मिलता था यह बता रहा है लेकिन अब बीमार होने कारण अब यहाँ पर पड़ा हुआ है लोग यहाँ पर एकत्रित है और हम लोग बात करेंगे हमारे साथ सुबाज भाई बात करेंगे सुबाज भाई इधर आजा इधर आजा ह इससलोएं पर किया देखे यहों क्या हो रहा है destac क् कुछ गामिनों ने आमको बोला कि भाई यहांपर एक पहीं कि उनसे पड़ा हुआ है तो उसको हर देशने का कुछ इंपे जाम करदो यह को हम लोग चंदा संदा उठाय के अमभग परे होगे कुकि साथाइड बीजी आदमी आपे वक्पड़ा हुआ है बीवारी यह बो परने इसे आ के कुछ जानकारी दिया तो जानकारी मीने से हमको पता नोला कि यह घिमार है और यह आदमी का भर बता रहे आसाम है तो मैंने इसको उच्छा कि घरजाएगा थे मैंने बोला कौह कोए तूल देढहा है नाया है कुछ खाने की जी बेवस्ता किया रहा है इसको पिंच के लिभा यहां पर मेरा अंटीजी है और चाहिं को बEhalt वा था है इसको देशने के लिए हज़ए हम रफल आपon कूल बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, और अंटे के हेल्प गरनों पेसा? यहां को नम क्यों? आंटे को नम क्यों है, अब देख सकते हैं, यहां के चेत्रे लोग यहां पे मदद पहुचा रहे हैं, और इस व्यक्ति को घर पहुचाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, अच्छी बात है कि लोग इंसानियत को समझते हुए, कि इसके लिए धिया के निवाशियों को धन्यवाद देना चाहेंगे जो इस निवासियों को आगे बढ़ा रहे हैं से कोई अगर साहाए कि शक्वी बीमार कोई गुजूर कोई भी इस तरह के व्यक्ति इस तरह से देखा जाए तो आप लोग भी मदद जरूर पहुंचाएं और मंदिर है भगवान का फ्रांगन है और यहां पर अगर कोई शरण लेता है मदद का आसा लगाता है तो उसे मदद जरूर मिलने चाहिए और यह दृश्य निवासी मदद पहुंचा रहा है उनको तहे दिल से धन्यवाद है जैगोमिरस के साथ जूड़ने के लिए धन्यवाद इसी तरह से हमारे चैनल के साथ जूड़ते रहिएगा पलपल के खबरों के लिए आप सभी के समख हाजिर होते रहेंगे जैहिन